हम स्टार्ट करते हैं हमारा एक्जिंप्शन एक्जिंप्शन इस फ्रॉम जी एस्टी अगर हिंदी वर्ड देखूं इसका मतलब होता है चूट किस से जी एस्टी से सरकार कहती है की सरकार कहती है की क्या जी एस्टी हर कोई देगा सरकार ने कहा येस अगर मैं यहां पर बोलूँ यहां पे सब्सक्राइब गॉर्मेंट है और मैं यहां पे सामने खड़ा हुआ हूँ मैंने इस से question किया whether each and everybody is liable to pay GST or everybody, each and everybody in India is under the ambit of GST government का response मुझे आया 110% I raise the question sir, if somebody is doing a social activity which ideally you should do, but you are not able to do, I have taken that on us on me that I will take care of some of the social welfare in my surrounding, maybe like nearby my house, maybe in my district maybe in my state or maybe across the India तो आप मुझे एक बाब बता हिये sir, आप का काम मैं कर रहा हूं ठीक है और आप जो भी समान में खरीता हूं जो भी समान में खरीता हूं उस social welfare के लिए आप उसको महंगा कर रहे हो GST लगा करके so this is my request मैं बोलूँगा गवर्मेंट को this is my request please आप उन प्रोड़क्स मेरे उपर से GST हटा दीजिए गवर्मेंट को मेरे वाद समाजी में आएगी कि हाँ he is the right person and he is raising a right question to us okay let's remove such kind of person from the ambit of GST अगर सकार ने बोला अगर कोई ऐसी कोई specific काम करता है या services देता है समान बेजता है हम उसके बद GST नहीं लगाएंगे तो यह हमें clear करना पड़ेगा कि वो क्या-क्या चीजे है वो कौन लोग है जो GST के दाएरे में नहीं आते या फिर वो कौन सी services है कौन से वो goods है जो GST के purview से बाहर है तो यह आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि exemption है क्या चीज़ फिर्स तिंड ली वट कांड़ शर्विसिज़ वट कांड़ गूड अर्व बिन केप आउट दपर वी अब दग जीज़ ठीक है तो वह बेटा हम तेक अप करते हैं देखिए जहां से देखने पहले इसका मतलब क्या है सबसे पहले बात कि यह करेगा कौन पावर किसके पास है पहले वो तो देखे हैं हैज बिन ग्रांटेड वाइट सेक्शन 11 अधर सीज़िस्ट एक्ट एंड वाइट 6 अधा इजी़िस्ट एक्ट स्टेट जी़िस्ट लॉज ऑल्सो कंटेन आइडेंटिकल प्रोविजन ग्रांटिंग पावर्स टू एग्जम्ट एजी़िस्टी सिमिलर टू दिस क्योंकि जो सीजी़िस्टी में वही एजी़िस्टी के अंदर है तो सेक्शन 11 कहता है एक्जम्शन देनी है और सीजी़िस्टी का सेक्शन 6 कहता है इस टी वह स्टेट ग्लो करेंग तरे सेम बात लिक्थी होती है हंडेट अंदेन परसंत सेम बात होती है बस रेट का हेल फैर होता है बस ठीक है हल्का फॉलका हो भी अब हम एपसे पहले इन दोन का मतल्द फिर से देख लेते हैं हमने यह पास्ट में कवर किया हुए टैक्सिबल सप्लाई एंड नॉन टैक्सिबल सप्लाई वट इस पीन अब दॉन टैक्सिबल सप्लाई वेन असप्लाई वेन अफ़ गूड और सर्विसे फॉल्स विदिन दा परिविव ऑफ चार्जिंग सेक्शन इस चार्जबल तो च्जिएषट एंड दि दिन इस इस पॉल्ड तैक्सिबल सप्लाई कोई भी हमने पहले पर दिसक्स किया था को भी भी गूड और सर्विसे या फिर उनका कॉंबिनेशन जो डिलिवर किया जा रहा है ठीक है जो जो डिलिवर किया जा रहा है और वो फॉल करता है जीएषटी के चार्जिंग सेक्शन के अंदर तो वो हमारी टैक्सिबल सप्लाई है यंवे एवैरेज नोंटेक्सस्प्लाई इस दस सप्लाई इस आण साइड़ पिर्व्यु औफ टैक्स अगरो गडियर टैक्सिबल से बाहर है इस अ नउन टैक्सेवल्सप्लाई अस्क्स कि नन टैक्सिबल का मतलब क्या हुआ कि ओधेशे बल इवेंट ही् ॉでは को हुआ है तो अगर वो टैक जैसे हमने पहले देखा था कि बेटा गर सप्लाई ही नहीं हुई तो जीस्टी ही नहीं बनेगा हमने देखा था ना वैलियो सॉरी संप्लाइ टीक चेप्टर में अगर वह सप्लाइअ किundo kalo नहीं हुई तो च्थी का कॉश्ट्ट नहीं आहेगा ठीमिल ठीमर Underces सप्लाइब एteil सेंद कि वह लात्ट तो य२िवल होगati कि टैक्ज सप्लाई हो इसने क्या वोड़ा तो है which is it should be taxable supply okay उसके बाद question बाद है what is the place of supply what is the time of supply and then what is the value of supply okay important the concept of exemption has no relation with non-taxable supply exemption का non-taxable supply से कोई लेना देना नहीं है make sure exemption of supply का non-taxable supply से कोई लेना देना नहीं दोनों अलग-अलग बाते हैं यह ठीक है अब बात आती है कि exemption कितने तरीके की होती है exemption कितने तरीके की होती है so exemption बेटा दो तरीके की होती है एक तो होती है absolute एक होती है conditional, absolute का मतलब full कह लो, अगर यह supply है without a doubt आप exemption ले लो, दूसरा कहता है कि आपको exemption तो मिलेगी but with condition, और यहाँ पे अगर मैं बोलू तो without condition, ठीक है, so there are two types of exemption, first is absolute and second is conditional, ठीक है बेटा, आगे चलते हैं, absolute का मतलब, conditional का मतलब, आएए पढ़ते हैं, it is the exemption which would be in respect of goods or services or both but not in respect of a specific class or classes of person and is available without any condition, again, it is important to note that no condition is being attached, no condition is being attached with the absolute exemption, कि यहाँ पे कोई condition नहीं होती है, यह full-fledze होती है कि हाँ, यह पूरी full-fledze exemption है, if you are delivering these kind of services, then entire services will be part of the exemption, बेटा, non-taxable supply का example है, alcoholic products और petroleum products, खीक, example देख लेते हैं बेटा, absolute supply का exemption का, when an exemption is granted in respect of a supply of water, supply of water, then it is absolute exemption as there is no condition attached to it regarding price limitation, classes of suppliers, classes of recipients, etc. any taxable person involved in this exempted supply would be entitled to exemption, कि supply of water जो है, किसको दिया जा रहा है, कौन दे रहा है, कोई फरक नहीं पढ़ता है, क्योंकि this is a basic need of each and every individual, पानी सबको पीना है, तो पानी कौन supply कर रहा है, किसको कर रहा है, कोई फरक नहीं पढ़ता है, यह full exemption है, absolute exemption, कि आप सोचिए कि यह गरीबों को GST नहीं देना, उसके ओपर नहीं, जो अपर क्लास है, उसको पानी की जरुवत नहीं है, उसको भी पानी की जरुवत है, ठीक है, next is conditional exemption, it is the exemption which is granted on supply of specific goods and services, but is subject to fulfillment of certain conditions, unlike absolute, this conditional exemption is available, but with a condition, अब यह क्या है वो देखते हैं, if the government exemption exempts the payment of tax by any taxable person on supply of footwear costing less than 100, क्या बोला उसने, कि footwear costing less than 100, तो यह क्या बोल दी, अगर 100 रपे से कम का जूता होगा, तो exemption है, तो यह क्या है, यह conditional exemption है, अगर 101 हुआ, आपके exemption खतम, ठीक है, then it is a conditional exemption, in this case, if the cost is more than 100, then this exemption will not be available, here, price limitation is the condition, ठीक है, बट आपको समझ में आगे, दोनों में फरक क्या है, दोनों exemption में आपको फरक आगे, समझ में आगे, क्या है, absolute exemption and conditional exemptions, ठीक है बटा, बताईए एक बार आपको समझ में आगे है क्या हूँ, सर, यह last line समझ नहीं है, absolute exemption की, last क्या है बटाईए, any taxable person involved in this exempted supply would be entitled to exemption, कोई भी taxable person जो है, जो इस supply में, exempted supply में involved होगा, उसको exemption यह मिल जाएगी, बलब यह सब के लिए है, एक particular person के लिए नहीं है, particular class के लिए नहीं है, this is for everyone, ठीक है, यहाँ पर देखोगे आप, तो यह, एक particular class के लिए दी गई है, 100 रुपीस का होना चाहिए जूता, उससे कम का होना चाहिए मतलब, ठीक है, बदाईए, बटाईए समझ भी आ गया, दोनका मतलब, absolute exemption, conditional exemption, any doubt here, non taxable person के लिए नहीं है, बटाई, देखो, समझे नहीं आप, non taxable person जो है, आप non taxable person है कौन, फहले वो बताईए, बटाई, कौन, non taxable person कौन होता है, तो आप ही समझे बेटा कौमल, कि question, अभी हम कर क्या रहे हैं और आपका doubt क्या है, देखिए, आप कहरो, non taxable person के लिए नहीं है, कस्टमर जिनके पास GST नमबर ना हो, बेटा देखो, supply कौन कर रहा है, पहले हो समझो आप, यहाँ पर बात हम किस की कर रहे है, रिजिस्टर परसन की, अगर वो अन रिजिस्टर है, तो इस सब बात ही कतम हो गई ना, अगर उसके बात GST ही नहीं है, तो इसका सवाल ही नहीं होगा, यह किसकी बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, जो रिजिस्टर परसन है, बट वो supply ऐसी कर रहा है, हम क्या बात कर रहे हैं, स्टार्टिंग समयने आपको फर्स्ट यह बताया था, कि रिजिस्टरेशन इसलिए सबसे पहले कर रहा है था, कि रिजिस्टरेशन जरूरी क्यों है, ठीक है हैं, आगे देखते हैं, हम तीन वर्ट का मतलब देखते हैं, effective rate, full and partial exemption, दोनों का फर्ग देखते हैं, effective rate का मतलब क्या है, वो समझ लेते हैं, the exemption results into lowering of tax liability, the net tax after considering exemption is referred to as effective rate, कहता है कि effective rate का मतलब हुआ, exemption का मतलब क्या हुआ, कि आपकी tax liability कम हो जाएगी, आपकी tax liability कम हो जाएगी, ठीक है, और जो net tax आपका होगा after considering exemption is referred to as effective rate, ठीक है, तो उसको हम effective rate बोलेंगे, ठीक है, फुल exemption का मतलब क्या हुआ, कि बिल्कुल भी tax नहीं देना हुआ, अगर 18% का GST है, जीरो हो जाएगा, फुल exemption, ठीक है, पार्शल में क्या होता है, गवर्मन बोलती है, 18% का GST है, आप 9% दे दीजिए, तो यह पार्शल exemption है, ठीक है, देखिया, पार्शल का मतलब क्या कहता है, पार्शल का मतलब क्या कहता है, एक्जेंपल देख लेते हैं, एक्जेंपल कहांगे, ओ शिट, ठीक है, यहां पर समझाता हूँ है, कि सपोज कर यहां पर क्या होगा, कि आपका रेट कितना है, 18% सपोज, गवर्मन बोलेगी, ठीक है, आप इस प्रोड़क्ट पे 9% दे दीजिए, whatever the rate they can declare, बारा भी कर सकते हैं, पंदरा भी कर सकते हैं, वह गवर्मन के उपर है, ठीक है, तो that, this is what we call a partial exemption, ठीक है पेटा, अब होता है, पहले हमने क्या देखा, कि types of exemption क्या होती हैं, तो हमाई दो होती हैं, अब हम क्या देखने जा रहे हैं, types of exemptions on the basis of mode of issue, mode of issue, बेटा, हमारे पाद दो तरिके की exemption होती है, ठीक है, और वो होती है, एक तो हो गई general exemption और एक हो गई specific, दोनों में फरक क्या है, जैसे मैंने बोला, कि अगर मैं बात करूँ इसकी fresh milk, यह general exemption है, ठीक है, this is a general exemption, एक होती है, special exemption, किसी चीज़ के लिए particularly दी गई है, किसी particular time period के लिए, ठीक है, आजए इसको detail में देखते हैं, जैनल exemption, notification के थुरू आती है, जैनल exemption, notification के थुरू आती है, कैसे, section 11, एक कहता है, where the government is satisfied, जैंसे सुनना एक एक वर्ड को, जब government satisfied होती है, that it is necessary, बहुत जरूरी है, इंदा public interest, so to do, कि जनता की भलाई में यह चीज़ है, जब government को लगता है, कि यह चीज जनता की भलाई में है, इट में, क्या लिखा हुआ है, इट में, वो कर सकती है ऐसा, जरूरी नहीं कि वो करेगी ही ऐसा, कौन, government, on the recommendation of the council, जब council उसको recommend करेगा, council कौन होता है, आपने कभी देखा होगा news में, तो बोलाता है कि आज GST की meeting है, आज GST की यह वाली meeting है, अज GST की वो अगर कभी सुना होगा news में, अगर Instagram, Snapchat से बाहर निकले होगे, तो news में हमेशा आता है बेटा, कि GST की यह वाली meeting है, तो वो meeting क्या होती है, वो council की meeting होती है, जिसको निर्मला सितारमन, not exactly निर्मला सिताम notification, एक notification निकला जाता है, exempts generally either absolutely or subject to such conditions as may be specified therein goods or services or both of any specified description from the whole or any part of the tax levival their own with effect from such date as may be specified in the notification. ठीक है, so government को लगता है कि ये चीज़, जब council recommend करेगा, council जो हो recommend करेगी कि यार ये वारी जो चीज़ना जन्ता के भले की बात है, इस पर हमें GST को हटा देना चाहिए, तो वो government सोचेगी कि ठीक है, अब government इसमें देखेगी कि क्या हमें ये absolute exemption देनी है या partial देनी है, ठीक है, अब ही तो क्या देख रहा है, कि general exemption है, public के लिए भीकोल है, अब उसके अंदर भी देखेगी government कि क्या हमें full exemption देनी चाहिए, मतलब absolute exemption देनी चाहिए, या फिर हमें conditional exemption देनी चाहिए, वो वहाँ पर government को सोचना पड़ेगा, ठीक है, हाँ, लेकिन government कब देगी, वो इन चार conditions के बाद देगी, कैसे, देखिए, the exemption should be in the public interest, सबसे पहली ज़रूरी चीज़, कि exemption, public interest में होना चाहिए, it should be by way of issue of notification और वो notification के थुरू आना ही चाहिए, ठीक है, यह word जरूरी है बेटा, इसकी जगह आप कुछ और नहीं लिख सकते, इसकी जगह आप कुछ और नहीं लिख सकते, यह कुछ words हैं, जैसे हर जगह होते हैं, वो words आपको वही लिखने पड़ेंगे, ठीक है, government जब तक, council recommend नहीं करेगी, अपने आप नहीं करेगी, can notify on the recommendation from council only, मैं जाओं कि सर यह कर दो, बोलेगी आप बाहर जाओ, जाते हो दराजा बंद करके जाना, ठीक है, ऐसे कभी नहीं होता, मैं council के पास जा सकता हूं, कि सर यह ऐसा सह है, आप इसको एक बद देखिए, council उस पर बैठेगी, meeting करेगी, कि हाँ, कुशल आया था, तो क्या, उसकी बात तो ध्यान देना चाहिए, फिर उस पर बात करेंगी, कि हाँ नहीं है, बात तो सही के उठाई कुशल ने, तो फिर वो जाएगा government के पास, और government अगर not satisfy हो जाएगी, council की बात से, तो फिर जाकर क government, एक notification निकालेगी, कि ठीक है, इस इस particular category को हमने absolute exemption दे दी, या फिर partial exemption दे दी, या conditional exemption दे दी, जो भी होगा, उनको समझ में आगा, वो कर देंगे, ठीक है, may be absolute और conditional exemption, may be for goods and or services, कोई भी exemption हमें दी जा सकती है, ठीक है, clear, next है हमारो, special exemption, और special exemption जो होती है, वो order के थुरू आती है, वो आती है, order के थुरू, process यहाँ भी same ही होता है, बस थोड़ा सा फरेक होता है, यह section 11 सब section 2 में लिखा गया है, where the government is satisfied that it is necessary in the public interest to so to do it may on the recommendation of the council, सारी बाते सेम ही है न, council ही बताएगी, comment satisfy होगी, तो वो ऐसा कर सकती है, लेकिन by special order, यहाँ पर क्या हुआ, special order दिया जाएगा और general में क्या था, notification निकाली जाएगी, ठीक है, this is the difference, under circumstances, and यह पर बलावा है, in each case, each, हर एक case के अंदर, under circumstances of an exceptional nature, to be stated in the, in such order, exempt from payment of tax, any goods or services, or both on which tax is leviable, जिस प्रड़क के पर स्टास लग रहा है, government हर केस के अंदर, case to case, special exemption देगी, and that too via order, यहाँ पर कौन कौन सी condition होगी, वो देखिए, कि यहाँ पर भी exemption जो है, वो, public interest में होनी चाहिए, यह भी, council के recommendation पर होगा, but यह जो होगा, special order पर होगा, ना कि notification पर, ठीक है, और special exemption जो होती है, exceptional circumstances में दी जाती है, बेटा, exceptional circumstances, अगर मैं आपके याद दिलाओं, तो अगर किसी बच्चे को याद होगा, जब आप लोग बच्चे छोटे-छोटे थे, और एक बीमारी आई थी, जिसका नाम था, कोरोना, छोटे-छोटे मेरा कहने के मतलब यह है, आप लोग नए ने बार्वी से पास हो करके, कॉलिज में आए होगे, आपको लगा होगा, ओ माई गॉड, हम कॉलिज में जा रहे हैं, लेकिन क्या हुआ, लोग डाउन, आप लोग घर बैठे होगे हो, वो उस टाइम पे क्या हुआ था, जो ऑक्सीजन इन्हिलर से, या फिर, और क्या कहता था बेटा, और जो उसकी दवाईयां थी, उस पे गॉड़मेंट ने, इस्पेशल एक्जेम्शन दी थी, कुछ पर्टिक्लर टाइम पेरिड के लिए, वहाँ पे उन्होंने और निकाला था, कि जो ऑक्सीजन इन्हिलर है, वो पब्लिक के लिए, GST में, कुछ कम किया था, जितना मुझे याद है, एक्जेक्टि याद नहीं आ रहा है, बढ़ हाँ, कुछ रेट कम किया था, ठीक है, क्योंकि वो क्या था, एक, एक्सेप्शनल सर्कंस्टैंसिस था, क्योंकि, कुछ लोगों ने, खा लिया था, कुछ लोगों ने, किसी को खा लिया था, ठीक है, जो हमें पता है, मेबी फैक्स कुछ और हो, ठीक है, उनको कुछ भी खाना होता है, यह तो कुछ भी खा लेते हैं, रोड पे बेटा, यहाँ पर कुछ नहीं मिलता, कुछ भी खा जाते हैं, ठीक है, खा जाते हैं यह लोग, आगे चलें बेटा, गवर्मेंट में इस्चु शच एक्जेम्शन उन केस्टो केस बेसिस एक्जेम्टिंटिंग फ्रॉम पैमेंट अफ टाक्स, अगे चलें बेटा, तो यह कंडिशन्स हैं, यह प्रोसेस है कि यह होगा, तभी गवर्मेंट देगी आपको, ठीक है, तभी गवर्मेंट आपको, सर अब वो प्रोटीन के लिए, अलगे भी खा रहे हैं, अलगे क्या होता है बेटा, पता नहीं, इसका मतलब क्या होता है, अलगे, अग्री जी खुड़ी कमजोर है बेटा मेरी, ठीक है, तो यह बेटा हमारा, इस्पेशल एग्जेमिशन है, बाई ओडर, अच्छा अच्छा, सुरी, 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 खाते हैं बेटा, वो खाते हैं, थाई लोग भी खाते हैं बेटा, उसकी पकोड़ी बना-बना के खाते हैं वो लोग, हाँ, हाँ, सही कह रहे हैं बेटा, खाते हैं वो लोग, तो उसकी ना पकोडी बना बनागे खाते हैं वो लोग देखे में बड़ा देखते हैं डिफ्रेंस बेट्वेइन एक्सिंशन संडर से कि एंस्तरी 1 फ्र만क शेक्र सिक्षन एवन ने सबस्क्रिशने सबस्क्राइब काइस आपको यह लेकिन यहां पर क्या बलता है फब्लिक इंट्रेस्ट होना notification इसमें क्या है special order नौमल क्लेचर क्या बोल जाता है exemption notification इसको exemption order दोनों फरेक है words का game है इस आरे कि सारा it's all about words टाइप आफ एक्जेम्शन यहां पर फूल और पार्शल दोनों सकती है यहां पर फूल दी जाती है ठीक है special के अंदर पार्शल का कोई concept नहीं है date of exemption coming into force from the date specified in the notification और इसके अंदर no specific legal provisions ठीक है अगर पूस्ता आपसे की difference बताओ general exemption और special exemption में टेबल आपको लिखनी है लेकिन exam में जहान लिखना आपको सिरफ यह नहीं लिखना section 11 subsection 1 section 11 subsection 2 नहीं आपको line पूरी लिखनी है as per section 11 11 1 section 11 2 कि यहां पर लिखना है इस शुट बी नहीं बना के लिखनी है public interest exam वह लगा ठीक है data number लेलो पांच में जाओ काम करो पुना ठीक है लाइन आक को पूरी लिखनी है ठीक है तो देखिए वेटा, कुछ गुड्स की लिष्ट मैंने डाली है यहाँ पे, कुछ एक गुड्स की जो आपको, जिस पे गौर्मेंट ने एक्जिम्शन दी हुई है, आपको याद नहीं करना है, गुड्स के नाम याद नहीं करना है, फिर भी मैंने आपके लिए गुड्स की लिस्ट डाल दी है ठीक है पढ़ लेना याद रहे अच्छी बात है नहीं रहे कोई फरक नहीं बढ़ता है ठीक है कि बेटा देखो टोटल 38 गुर्स है ठीट गुर्स है जरूरी नहीं बेटा याद रहे ठीक है कोशिष करोगे याद हो भी जाएगा लेकिन भूल लाओगे एक्जैम में क्या ये था ये नहीं था ठीक है तो पढ़ना जरूरी है कि हाँ ये आपको याद रहे नहीं रहे कोई दिक्त ने एक्जामिन आपसे ये नहीं पोचेगा कि क्या ये पूझा सामागरी है इस पर एक है यह नहीं है ठीक है coconut cotton used in the khadi yarn all goods of seed quality coffee beans not roasted unprocessed green tea leaves fresh ginger fresh turmeric other than processed in the form human blood and its components all types of contraceptives organic manure other than those bearing a brand name kumkum bindi sindur alta padani beta firewoods or fuel words would sorry wood charcoal better leaves judicial non-judicial stamp court fee stamp fees postal items like envelope postal cards or sold by government to have it a couple of goods do a job go display gst नहीं लगता ठीक है क्या कुशन करता है डिरेक्ली कुशन करेगा आपको घुमाख फिराके कुशन देगा तो आप तो घूम जाओगे आपको घुम जाओगे ना बेटा फाहिल तो आपको डिरेक्ली कुशन करेगा वह एक्जाम देर हमेशा आपको डिरेक्ली कुशन करेगा बेटा हमेशा ठीक है अब बैटा देखिए अभी तरह यह बाती गुड्स की अभी मैंने न कुछ इंपोर्टन्स सर्वीसिज भी नोटाओं करवाई है जहां पे गूर्मेंटं ने Italy m幸न दी हुए है ठीक है जहां पेगशमिक के लिए नोट्समें टाली है ठीक हैं आपका जो examiner है, वो आपको services की list नहीं पुछने वाला, ठीक है, वो आपसे general question पूछेगा, difference between general and special, absolute and conditional, partial or full, वो आपसे ये सब चीज़े पूछेगा, और आपको examiner बताएगा, कि ये चीज़े हैं, इस पे एक exemption है, बताओ आप क्या करोगे, ठीक है, आपसे ये चीज़े पू services दी जा रही है, services by an entity registered under section 12AA or 12AB of the income tax act, by way of charitable activities, अगर कोई ट्रस्ट जो है, charitable trust, charitable trust, अगर कोई है, अगर कोई charitable trust है, ठीक है, तो वो बंदा, अगर कोई services दे रहा है, तो उसकी सारी services GST के purview से बाहर है, ठीक है, अब government बोलती है, कि charitable activity का मतलब क्या होता है, वो भी देख लो, तो वो भी सारी के सारी यहां पर mentioned है, वो आप से यह नहीं पूछेगा, कि क्या वो care and counseling कर रहा है, नहीं कर रहा है, कुछ नहीं पूछेगा वो आप से, वो सिधा बोलेगा, charitable activity कर रहा है, charitable trust है, खतम बाद, ठीक है, तो उसकी services को आपने GST नहीं लगाना है, ठीक है, कोई भी services, government authority दे रही है, by way of any activity, in relation to any function, entrusted to a municipality, under article 243w of the constitution are exempt, आपके घर, आसपर उसमे, community center बने होंगे वेटा, वहाँ पर कोई function करो, 1000 रपे की जो भी fees होती है, 1000 रपे, 1500 रपे, दे दो, कोई GST लगता ही नहीं है, ultimate देखा है, क्या हो, renting of the property है, लेकिन government करती हमारा है, छोड़ दो, हमारा पैसा हमारे पास है क्या होगा, नहीं चाहिए रहन दो, और वो किसके लिए होती है, वो public interest के लिए होता है, ठीक है, government उसको भी मना किया हुआ है, services by central government, state government, union territory, और local authority, कोई भी services है, उस पर GST नहीं है, लेकिन कहता है, क्या excluding the following services, कहता है, अगर यह वारी services है, तो हम GST लेंगे आपसे, कौन सी, services by the department of post, services in relation to an aircraft or a vessel, inside or outside the precincts of a port or an airport, transport of goods or passengers, any service other than services, covered under entries A to C above, provided to a business entity, तो यह services हो गई बेटा आपकी, अगली service कहता है, transport of passengers with or without accompanied belongings by air in economy class, embarking from or terminating in an airport located in the states of these, अरुनाचल प्रदेश, असाम, मनीपूर, मिघाले, मिजोर, नागलें, सिक्क्यम, शिर्पुरा, एट, बागदोगरा, located in the West Bengal, अगर इन लोकेशन पे, आप economy class ले रहे हो, तो GST नहीं लगेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो आपने मेरा services याद बिलकुल नहीं रखनी है, मैंने चोटी उटी services डाल दी थी, 4-5, कि आप उसको एक बार देख लीजे, कि services क्या-क्या होती है, बुक्स करने सारी services है, मत करना, टाइम वेस्ट होगा, आपका सिर्फ, ठीक है, बेटा, आईश्य क्या गह रहे हो, आप, कहां पर कोशन है, आपका क्यों सर लिखा, आपने पर क्यों लिखा, वो भी मुझे बता दू, आपको याद होगा, आपको याद होगा, वो स्पेशल केडिगरी स्टेट्स है, जब हम रेजिट्रेशन पढ़ रहे थे, वहाँ पर भी हमने, वहाँ पर जो मिनमम थ्रेश्रोड लिमिटर कम रखी हुई है, वह उन गवर्मेंट ने, जो हमारी प्रीविएस गवर्मेंट थी, आफ्टर इंडेपेंडेंज, जो भी गवर्मेंट थी, उन्होंने उन स्टेट्स पर कभी ध्यान ही नहीं दिया, वहाँ पर कभी डेवलेप्मेंट हुआ ही नहीं है, तो अभी जो करेंट गवर्मेंट है, वो उनको फोकस कर रही है, क्योंकि वो लोग भी तो इंडिया का ही पार्डे मेंटा, ठीक है, तो गवर्मेंट कहते हैं कि वहाँ पर हमारी connectivity होनी चाहिए, अब वो कैसे बढ़ेगी, अगर हम prices reduce रखेंगे, अब prices कैसे reduce होंगे, जो जितना minimum किराया है, जो खर्चा हो रहा है, वो तो देना करना पढ़ेगा ना, गवर्मेंट कहते हैं हम अ कर दिया, ठीक है, अगर आप यहां से जर्नी शुरू कर रहे हैं, यहां के लिए कर रहे हैं, तो हम आपको GST नहीं लगाएंगे, लेकिन अगर आप economy class में जा रहे हैं तो, अगर business class में जा रहे हैं, तो फिर आप बड़े आदमी हैं, तो फिर आप हमें हमारा हिस्सा दीजि बेटा, government ऐसे कोई decision नहीं लेती है, उसके बीचे बहुत strategy होती है, बहुत research होती है, क्योंकि 150 क्रोड की जनता को समालना is not an easy task, समझे रहे हो, 150 क्रोड पीपल को समालना is not an easy task, जो समाल रहा है उसको पता है, कि उसको सबको देखना है, देश की security भी देखनी है उसने, ठीक ह और लोगों का lifestyle भी देखना है, तो priority पहले किस पर आईगी, देश की security पर ना कि लोगों के lifestyle पर, लाइफश्टाइल भी priority है, बड़ secondary priority होनी चाहिए, किसी भी राजजी की, किसी भी देश की, पहले security होनी चाहिए, जब देश सी secure नहीं होगा, आप सबसे पहले क्या देखें ठीक है, अब बच्चे बोलेंगे, जब आपके body में ताकत ही नहीं होगी, आप लड़ोगे कैसे, बेटा उस टाकत आजाएगी आपके पास, ठीक है, ठीक है, तो government उस चीज़ से focus कर रही है, यह मैं आपको specific case समझा देता हूँ, ठीक है, RWA, आप मैंसे काफ़ी सारे बच्चे इसके बारे में जानते होंगे, क्या मतलब full form होती है, Residence Welfare Association, RWA, आप लोग जहां कहीं भी रहते हैं बेटा, आप खुद भी रहते होंगे, आपके असपास में होंगे यह लोग, तो एक society को manage करने के लिए, एक committee बनाई जाती है, या तो वो registered होगी, या वो unregistered होगी, बेटा, या तो वो registered होगी या फिर वो unregistered होगी, ठीक है, क्या कहता है, वो क्या करती है, सोरी हाँ, यह क्या करते है, हर एक landlord से, जो वहाँ पर रहता है, या फिर tenant भी हो सकता है, वेटा, ऐसी बात नहीं है, उससे कुछ पैसा लेते हैं महीनेगा, जिससे क्या होता है, जो आपके society के बाहर guard बैठा होता है, या फिर पूरी society में सफाई होती है, cleaning, अच्छा सफाई लिखने जा रहता मैं, या फिर कोई advertisement करना ही होती है, for the welfare of the people of the society, इसके पैसे कहां से आते हैं, इसके पैसे आप लोगों से आते हैं, जो आप से monthly लिये जाते हैं, monthly, ठीक है, और उसी पैसे से, यह सारे कर्चे किये जाते हैं, the issue relating to GST and monthly subscription charged by the residential welfare association may be discussed as अंदर, क्या कहता है, कहता है, अगर 70 सो रुपे पर महिना है, तो क्या होगा, क्याता है, supply of services by RWA, unincorporated body, or a non-profit entity, registered under any law, services of supply of services by RWA to its own members by way of reimbursement of charges or share of contribution up to an amount of 7500 per month per member for a providing services and goods for the common use of its member in a housing society or residential complex are exempt from GST. जो भी आपका RWA है, अगर एक member से एक महिने का 75-100 रुपे तक लेता है, तो सारी की सारी services GST के परिवियू से बाहर हैं, limit is 7500 रुपीज पर मुंथ पर मेंबर. Registration of RWA, if aggregate turnover of an RWA does not exceed 20 lakhs in a financial year, it shall not be required to take registration and pay GST, even if the amount of maintenance charges exceed 7500 पर मुंथ पर मेंबर. दो चीज़े हो गई, पहली चीज़ क्या बोलता है, कि GST चार्ज नहीं करना अगर 75-100 तक है, और दूसरी चीज़ क्या बोलता है, आपका amount 10,000 है, लेकिन yearly जो है subscription वो 20 lakh से कम है, तो नहीं करना GST चार्ज, क्यों क्यों limit में नहीं आज तो कहां से कर लोगे बिटाव, ठीक है? अब जेखिए, annual turnover जो RWA की किया, वो 20 lakh से कम है, 20 lakh से कम है, तो फरक ही नहीं पड़ता, subscription 75-100 से कम है या ज़्यादा है, exemption मिल जाएगी, लेकिन अगर turnover 20 lakh से ज़्यादा है, ठीक है? और subscription 75-100 से कम है, तो exemption मिलेगी, लेकिन turnover 20 lakh से ज़्यादा है, और subscription 75-100 से ज़्यादा है, तो GST देना पड़ेगा, कोई exemption नहीं मिलेगी, कोई exemption नहीं मिलेगी, आपको GST देना पड़ेगा बेटाव, ठीक है? clear? तो आपको GST जो है RWA की फोंको, तभी देना पड़ेगा, RWA को, जब दोनों condition यह satisfy हो जाएंगी, तो आपको exemption नहीं मिलेगी, as per entry number 77, ठीक है बेटा? clear? चले आगे? ठीक है, आगे चलते हैं, एक example देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है बेटा, एक्जाम्बल क्या कहता है, चारे टेवल एक कोशिए हैं, धरंदाश चारे टेवल ट्रस्ट, रजिस्टर अडर सक्षिन 12.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00-1.00. है फॉर्निशिए, फॉलर्निश्ट इटेश्ट एटेए, activities undertaken by it you are required to calculate a GST liability to the rate of 18% question क्या कहता है कहता है amount received from renting of commercial property belonging to the trust कहता है amount received किया उसने amount received कितना 3,60,000 रुपे next fees for educational activities conducted for orphaned children एक लाग बीचिजा रुपे पीस अच्छा पे करिये इसने conducted है ना पे करिये यहां पे इसने क्या किता amount received किया था किसने ट्रस्ट ने जो प्रोपर्टी ट्रस्ट की है और यहां पे ट्रस्ट ने यह पैसा खर्च किया है ठीक है amount received from activities of preservation of forest again amount received fee receive for skill development activities for the prisoners 25,000 rupees fee receive for educational program for person living in the rural area above 65 years कितना 86,000 fee receive for physically or mentally abused skills development program is 40,000 क्या कह रहा है you are required to calculate the GST liability at the rate rate of 18% कोशी मेरा फिर से प्रण लीजे एक बार आगे चलते हैं फिर ने आसे आज़ा आगे चलते हैं पर और आगे चलते हैं कि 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 चले आगे अच्छ पहले किसमें क्या है बेटा हूं अमाउंट रसीव फॉम रेंटिंग ऑफ कमर्शियल प्रोपर्टी अब यहां पर बेटा के बोलो तो चैरिटी तो कोई हो नहीं रही है या कोई चैरिटी हो रही है नो चैरिटी जिस इस अ क्लियर कट बिजनस थीक है तो यह आपका टैक्सवर वैल्यू में एड हो गया नेक्स्ट फीस फोर एड्यूकेशनल अक्टिविटी कंड़क्टिट फोर और फेंड चिल्डरन यह आपकी चैरिटेवल अक्टिविटी कंसीडर होगी यह आपका पूरा का पूरा एक्जेंट हो जाएगा हो next amount receive from activities of a preservation of forest same वही चीज है चैरिटेवल अच्टिविटी यह ठीक है नहीं sorry इस विल नहीं बीटेवल चैरिटेवल अक्टिविटी बट लिएड्यूकेश्ट फीटी प्रूरा एड्यूकेश्ट फीस रिसीवर्ड टैक्स्ट एड्यूकेश्ट फिस प्रूरा एड्यूक्ट आप समाज के लिए काम करें इसको क्यांब करें एंव क्यों में उसको भीया है और यहां नहीं हो रही है और यहां पर भी का इंटेल्ली आपका निॉर में इन आप ख़चेष ज़ेंट तो आपके लिए देखा जाए तो 3,60,000 की आपकी value हो गई ठीक है अब वहीं पर अगर यह बोल दे कि इसके लिए फुल एक्जम्शन है एप्सुलूट एक्जम्शन है सरी लेट सपोज तो यहां पर जेश्टी नहीं लगेगा लेकिन यहां पर इसने क्या बोला हुआ है अठारा परसंट के साथ से जेश्टी निकालो निकाल दिया कंसीडिंग सी प्लस एस अठारा परसंट आगया आपका 64,800 रुपीज बच्चा कह रहा है सर इसका वर्कीनूर बनाना पड़ेगा आंसर इस यस अगा इस सर प्रिज्टनर्स के लिए कैसे हो सकता है बेटर देखो प्रिज्टनर्स की बात यह नहीं होती कि प्रिज्टनर्स को कुई से सर्विस अब खता हो गए इंसान गलतियां उन्होंने करी है उसकी सजा उनको वहीं मिल रही है ठीक है और देखा जा तो हर प्रिज्टनर को यह सर्विस यह यह फैसिलिटी नहीं मिलती है बेटा यह उनको मिलती है जो एक सर्टेन एस क्रॉस कर चुके होते हैं ठीक है आगे चलते हैं कि एक्जांपल है बेटा कर ले ना ठीक है कि सर्वेर के आई फाइंड सेवेंटी डेज स्टुडी प्लान वीडियो प्लीज गेट अपलोड़ेड बेटा आप तो सत्तर दिन बचे ही नहीं है ना अब तो चालेज दिन बचे हैं तीज दिन गए आज सत्तरह तारीक हो यह थाइस माहिक आपका पेपर है कि अब सेवेंटी डेज वाला मत देखो हम फॉर्टी डेज वाला देखो तो फॉर्टी डेज में कोई वीडियो नहीं बनाई मैंने पढ़ना शुरू करो विडियो खोलो पढ़ना शुरू करो ठीक है रागो ठीक है बड़ा एक्जांपल पढ़ लेना आप आंसर है इसका यहीं पर कोई प्राब्लम मुझे पूछ लेना विकन डिस्कूर्स अब सेम वर्किंग नोट है वर्किंग नोट आपको लिखने हैं एक बच्छा मुझे सब्सक्राइब कि सर अगर वर्किंग नोट हमें सेक्शन याद ही नहीं है तो वर्किंग कैसे लिखेंगे वेटा मैं मैं आपको हर क्लास में बोला है अगर वर्किंग नोट याद है बहुत अच्छी बात है अगर नहीं याद है आपको आंसर लिखना है जो मैं बताई है एज पर रेलेवेंट प्रोविजिंस ऑफ दा जीएस्टी जीएस्टी एक्ट दोगोजा सतरह आपकी एक लाइन होगी के शहते हैं इस लेमें एक परसेंट का वी कीभी गलती नहीं है अगर स्क्षन याद तो क्या इकना है एज पर सेक्षण 11 सबसेक्षन वन और डाई यह स्क्षिंग दोजाद सतरह लाइन वह ई है बस आपको स्क्षन याद नहीं है तो आपको क्या लेकना है एज पर relevant section of the GST Act 2017 ठीक है हां जी तो बड़ा एक्जाम्बल्स आपको खुदी करने आप एक्जाम्ब्स कर लीजिएगा ठीक है यह एक्जाम्ब्स वह एक्जाम्ब्स हैं जो थोड़ा सा जिसमें सारे सारे किसा और मुस्ट लेंगे और एक्जाम्ब्स में हमारा इतना ही बेटा इस्यादा नहीं है बस आपको कुश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे टॉपिक जो मैंने थियोरी कराई है वह एक बार पढ़ लीजिएगा ठीक है और लेकिन जितने भी इलस्टेशन्स हैं प्लीज ट्राइट्व इस वह बात करेंगे तो हमारा जिस्टी बेटा जो है जिल्कुल मिलेंगे बेटा बिलकुल मिलेंगे बेटा ठीक है तो हमारा बेटा भी क्या बचाबच जिस्टी में टाक्सिंग वॉइस टैबिट नोट क्रेडिट नोट इवे बिल और एसेस्मेंट ओफेंसेज और पैनलिटीज और आपका एक दो टॉपिक मिसलेनिस में रिफंड वगारा वो में करवाद हुआ तो प्रविवली हमारी दो से तीन क्लास और होंगी घ्री देन वी विल गो तुदा कस्टाम ठीक है तब तक आप बेटा इस टॉपिक एक बार रिवाइस कर लीजिएगा ठीक है और फिर हम मिलते हैं हमारी कल की क्लास के अंदर सेम टाइम पर ठीक है बेटा गुटनाइट बाई बाई टेक कियर बट प्लीज कोश्टिंस और जरूर जरूर कर लेना वनना मजा नहीं आएगा बेटा अफिर